Good morning dear students, इस क्लास के तहत आप लोगों को आज हम आपकी जो बुक है हॉर्नबिल, हॉर्नबिल के हम लोग फर्स्ट लेसन की कल जिक्र कर रहे थे, जिसका नाम था The Portrait of a Lady और इसके राइटर खुशवंत सिंह हैं। तो कल हम लोगों की, हमने लोगों पिछली क्लास में हम लोग अबाउट द ऑथर जान लिए थे, अबाउट द लेसन जान लिए थे कि इसमें हमको क्या पढ़ना है। ओके, अब हम लोग आगे आज टेस्ट स्टडी प्रारंभ करेंगे और ये टेस्ट स्टडी आप लोग अपनी बुक खोल करके सामने रखेंगे और उसके बाद इसको आप लोग पढ़ना स्टार्ट करेंगे कि इसमें क्या दिया गया है। ठीक, क्योंकि यहाँ से आपका पैराग्राफ दिया जाएगा और पैराग्राफ से आप लोगों को क्वेश्चन आंसर पूछा जाएगा। ओके, तो इसको आप लोगों को अच्छी तरीके से पढ़ना है और इसके बाद पैराग्राफ से क्वेश्चन आंसर करना सीखना है। देखिए लिखा गया है, my grandmother like everybody's grandmother was an old woman. अब दादी माँ जवान तो होती नहीं, दादी माँ बूढ़ी ही होती हैं, तो ऐसे ही लिखा है राइटर यहाँ पर थोड़ा सा विट मतलब चालाकी, ह्यूमर क्रिएट करने की कोशिश किया कि कैसे हम पढ़ने में किसी चीज़ को इंटरेस्टेड हों। कह रहा है माई ग्रैंड मदर मतलब मेरी दादी माँ, अब यहाँ मेरी नहीं बल्कि खुशवंत सिंह की, मतलब his grandmother. Like everybody's grandmother, जैसे कि प्रत्येक व्यक्ति की दादी माँ, वाज एन ओल्ड वोमेन, एक बूढ़ी महिला थी। She had been old and wrinkled for the 20 years that I had known her. She had been old, वह बूढ़ी हो चुकी थी, and wrinkled for the 20 years, और 20 साल वर्षों से क्या थी, झुर्रीदार स्त्री के रूप में मैं उन्हें जानता था। मतलब बूढ़ी थी तो झुर्रीदार का मतलब क्या होता है, जब मांसपेशियां मतलब क्या हो जाती, ढीली हो जाती है। That's that I had known her, जब से मैं उन्हें जानता हूं। पीपल सेड, लोग कहते हैं, that she had once been young, कि वो एक बार क्या, क्या थी, नवयुवक थी, एंड प्रेटी, सुंदर थी, and had even had a husband, और उनके एक पति भी था। अब इसमें कोई नई बात तो नहीं थी, अगर वो पै-, मतलब कौन था, उनके ग्रैंड मतलब सन था, तो इसका मतलब हस्बैंड रहा होगा, और इसका मतलब क्या होगा, इसके पहले कभी वो सुंदर भी रही होंगी, मतलब यंग भी रही होंगी। But that was hard to believe, लेकिन इसे विश्वास करने में थोड़ा सा क्या कठिनाई है, मतलब कठिन लगता है। My grandmother portrait hung above the Mantelpiece in the drawing room, और मेरी दादी माँ की जो तस्वीर है वो लटकती हुई है एबव द, मतलब किसके, जो ड्राइंग रूम है, ठीक है, में अंगीठी की कनास के ऊपर। Mantelpiece in the drawing room, ठीक, के ऊपर। नहीं, यहाँ पर थोड़ा सा आप लोग देखिएगा, हाँ, माय ग्रैंडफादर्स पोर्ट्रेट मतलब मेरे दादा की तस्वीर, hung above the the mantelpiece in the drawing room, मतलब जो ड्राइंग रूम का में अंगीठी है उसके ऊपर टंगी हुई है। He wore a big turban and loose fitting clothes, वो एक बड़ी टोपी पहने थे, एंड लूज और ढीले फिटिंग, फिटिंग का मतलब चुस्त जिसको कह सकते हैं कपड़े। अब ढीले और चुस्त दोनों लिखा है, लूज फिटिंग, इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पर एक फिगर ऑफ स्पीच है, ध्यान रखिएगा, लूज फिटिंग, और इसे हम कहते हैं ऑक्सीमोरन, मतलब विरोधाभास है, लेकिन ऑफन हम फिगर ऑफ स्पीच जो आप लोगों को बताएँगे जब पोएम पढ़ाएँगे तो। His long white beard covered the best part of his chest, मतलब जो उनकी सफ़ेद दाढ़ी है वो उनके लगभग अधिकांश जो चेस्ट का पार्ट है उसको क्या किए हुए है, अच्छी तरीके से ढके हुए है। And he looked at least a hundred years old, और वो कम से कम सौ साल के दिखाई पड़ रहे थे। He did not look the sort of person, और कहा कि वह उन व्यक्तियों की तरह नहीं थे। सॉर्ट ऑफ पर्सन, देखिए, who would have a wife और चिल्ड्रन, जिसके पत्नी हो और बच्चे। ही लुक्ड एज इफ, वह ऐसे दिखाई थे देते हैं जैसे he could only have lots and lots of grandchildren, जिनके ढेर और ढेर सारे ग्रैंड चिल्ड्रन मतलब नाती पोते जिसको कह सकते हैं, ऐसा लगता है कि उनके इतने हैं। As for my grandmother being young and pretty, जैसे कि मेरी जो दादी माँ है वो नवयुवक और कैसे लग रही थी, सुंदर। The thought was almost revolting, और यह विचार ही क्या था, घृणास्पद था, विरोध करने वाला था। शी ऑफन टोल्ड अस, वह अक्सर हमें बताया करती थी। किसके बारे में? द गेम्स, उस गेम के बारे में। She used to play as a child, जब वो बचपन में क्या करती थी, खेला करती थी। That seemed quite absurd and undignified on her part and we treated it like the fables of the our prophets she used to tell us. वह खेल उनके लिए असंगत और असम्मानित प्रतीत होते थे और हमें वह जो कहा करती थी वह पैगंबरों की शिक्षाप्रद कहानियों के समान होती थी। प्रोफेट्स मतलब पैगंबर होता है। She used to tell us, जो हमें बताया करती थी। फेबल्स मतलब कहानियाँ। ठीक, तो यह आपका पैराग्राफ फर्स्ट हुआ। इसकी आप लोग अच्छी तरीके से रीड करेंगे। देखिए यहाँ पर वर्ड मीनिंग भी दिया हुआ है, Portrait of Lady, ठीक है, graphic description of a lady in words, मतलब एक महिला का शब्द चित्र लिखा गया है। पोर्ट्रेट, फोटोग्राफ और पेंटिंग होती है। रिंकल्ड, यहाँ पर झुर्रीदार लिखा हुआ है, प्रेटी मतलब सुंदर। Mantel piece, a shelf of wood, मतलब एक लकड़ी का जो, अ, अलमारी कह सकते हैं। Marble or stones over the fire places, मतलब अंगीठी की कनास जिसको कह सकते हैं। लॉट्स ऑफ मतलब बहुत से, यहाँ पर वर्ड मीनिंग आप लोगों को पढ़ लीजिएगा, इसके बाद हिंदी अर्थ भी आप लोग जान सकते हैं। दूसरे पैराग्राफ पर हम लोग चलते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा है, she had always been short and fat and slightly bent, slightly bent. अब कह रहा है कि वह सदा छोटे कद की, मोटी और थोड़ी झुकी हुई थी। बेंट मतलब झुकना होता है, स्लाइटली मतलब थोड़ी सी, फैट मतलब मोटी, ठीक है। Her face was a criss cross of wrinkles running from everywhere to everywhere. कह रहा है कि उनके चेहरे पर सर्वत्र आड़ी तिरछी, मतलब जहाँ से निकली जहाँ को चली गई, झुर्रियाँ पड़ी हुई थी। नो वी वर सर्टेन, हम निश्चित थे, she had always been as we had known her, कि वह सदा ऐसी ही थी जैसा हम उनको जानते थे। Old, so terribly old that she could not have grown older and had stayed at the same age for 20 years.
वह इतनी वृद्ध थी कि वह इससे अधिक वृद्ध नहीं हो सकती थी और 20 वर्ष से वह उसी आयु पर रुकी हुई थी। यहाँ तक समझ में आया? She could never have been pretty, और कह रहे हैं वह कभी भी सुंदर नहीं रही, ऐसा लगता है। But she was always beautiful, लेकिन वह हमेशा सुंदर थी। She hobbled about the house in spotless white with one hand resting on her waist to balance her stoop and the other telling the beads of her rosary. पर वह सदा सुंदर थी। वह घर के इधर-उधर बेदाग सफेद कपड़ों में बेढंगे तरीके से चलती थी। अपने झुकाव को संतुलित करने के लिए वह अपना एक हाथ कमर पर रखती थी और दूसरे हाथ में and her waist to balance stoop and the other telling the beads of her rosary. और जो दूसरा था, दूसरे हाथ में जप माला, रोजरी मतलब जो माला जपी जाती है, जैसे ओम नमः शिवाय बोलते हैं, ठीक है, तो मतलब जो जैसे गायत्री मंत्र पढ़ने के लिए बैग में लिए रहते हैं ना माला, उसको जपते रहते हैं गिनती के लिए, और उनकी गिनती, उनको गिनती रहती थी। आगे लिखा, Her silver locks were scattered untidily over her pale, ठीक है, puckered face and her lips constantly moved in inaudible prayer. कह रहा है कि उनके सफेद बालों के गुच्छे उनके पीले झुर्रीदार चेहरे पर बेतरतीब ढंग से बिखरे रहते थे और उनके ओंठ लगातार प्रार्थना में जो सुनाई नहीं पड़ती थी हिलते रहते थे। लॉक्स मतलब जो बाल का वो होता है जिसे लट बोलते हैं। यस she was beautiful, हाँ वो सुंदर थी। She was like the winter landscape और वो इन द माउंटेन्स। और कह रहे हैं कि ना वो सफ़ेदा, अ, मतलब जैसे वह सर्दियों में पर्वतीय भूदृश्य के समान थी। पर्वतीय भूदृश्य मतलब जहाँ पर बर्फ पड़ती, मतलब ऐसा सफ़ेद उनके बाल थे, ऐसा लग रहा था। And expanses of pure white serenity breathing peace and contentment, जो सफ़ेद शांत चित्र के समान दिखाई देता था, जिसके शांति और स-, जिससे शांति और संतोष मिलता था। तो अब आप लोग अर्थ समझने के बाद अपनी बुक से इसकी वर्ड मीनिंग भी नोट कर लेंगे। वीडियो यहाँ पर रोकेंगे और जो वर्ड मीनिंग आपका दो पैराग्राफ का है इसको अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे जो आपको नहीं आ रहा होगा। Okay, thank you for this class. लेकिन आप लोग बुक खोलेंगे और उसमें से क्वेश्चन आंसर भी करेंगे, जैसे रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और एक्सप्लेनेशन पूछता है, लेकिन अब आप लोगों के सिलेबस से उसको हटा दिया गया है। ओके, तो इसमें आप लोगों को शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर पूछा जाएगा, तो क्वेश्चन आंसर आप लोगों को बताएंगे। अभी आप लोग लेसन लिखेंगे, लेसन में राइटर का नाम लिखेंगे। राइटर का नाम लिखने के बाद नीचे थोड़ा सा राइटर के बारे में चाहेंगे तो लिख सकते हैं। उसके बाद वर्ड मीनिंग नोट करेंगे, उसके बाद फिर आप लोगों को कंप्रहेंशन बताए, बताएंगे। Okay, thank you for this class.